ओके, नेक्स्ट हमारे पास है indirect speech. In indirect speech the word spoken by somebody are reported with some changes. अब इसमें हमने चेंजेस करने होते हैं, जो दूसरे ने हमें बोला वो बात हम किसी और को रिपोर्ट कर रहे हैं तो चेंज होंगे। Of course rule number one, there are no quotation marks used. यहाँ कोई कोटेशन यानी इन्वर्टेड कोमा यूज नहीं करना। सेकेंड है the word spoken by somebody are introduced with the reporting verbs like said और टोल्ड, यूजली फॉलोड बाय that. अब जो भी उसने बोला ना दूसरे ने, उसकी जो हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है यानी बोलने का तरीका, जैसे सैड है, टोल्ड है, डिस्क्राइब्ड है, इसको हमने दैट के से पहले यूज करना है। ठीक है, the word spoken by somebody are introduced with the reporting verbs like said और told usually followed by that, यानी कि सैड के बाद दैट आएगा, टोल्ड के बाद दैट आएगा, डिस्क्राइब्ड के बाद दैट आएगा। और हमने इस चीज़ को खुद से यूज़ करना है, यानी कि कोमा और इन्वर्टेड कोमा को हटा के हमने सैड और टोल्ड या डिस्क्राइब्ड या स्क्रीम्ड, इन्फॉर्म्ड इस तरह के शब्द यूज़ करने हैं। ओके, जैसे यहाँ एग्जाम्पल देखिए, for example mum said that I must cross the road carefully. अब ये देखो, मम ने बोला था, यहाँ डायरेक्ट स्पीच थी, mum said comma inverted comma start you must cross the road carefully, यहाँ डायरेक्ट है। और जब हमने Indirect किया ना तो इसको हमने कोमा और इन्वर्टेड कोमा को हटा के हमने सैड that कर दिया। सैड को बोल्ड लेटर्स में दिखाया है ना कि सैड एज it is है, उसके बाद कोमा को हटाते हुए हमने दैट लिख दिया। आगे फिर यू का हमने आई बना दिया, ठीक है, यू का हमने आई बना दिया, I must cross the road carefully. Okay, यहाँ पे हमारे वर्ड्स जो है वो चेंज होंगे। जो डायरेक्ट स्पीच था उसके अंदर था we do not change any words, ठीक है, लेकिन इसके अंदर हम चेंजेस करेंगे। यहाँ है the word spoken by somebody are reported with some changes. Changes क्या आया, यहाँ मम सेड that के बाद आई आया और यहाँ मम सेड you था, यू को हमने चेंज कर दिया आई में। Okay, Karan said that there was a rat in my in his shoes, या माई था ना, माई, माई को हमने हिज में ट्रांसफर कर दिया। और इज था, there is, is को there was कर दिया, ठीक है। तो अब आप ये कहोगे कि इसको वोज में चेंज क्यों किया, वो ऐसा आप इसके लिए जाइए पेज नंबर 129, 129 ये पेज नंबर है, देखो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा है is M R को हमने वोज में ट्रांसफर किया, चेंज किया, सॉरी, ठीक है। तो हमें इस पेज को ध्यान में रखना होगा।
नेक्स्ट है Vani said that she was hurt. अब शी क्यों आया? क्योंकि ये देखो I am hurt said Vani. अब इसको हमने Indirect में वानी सेड that कर दिया और आई की जगह वानी एक लड़की है तो हमने she use कर दिया, तो हमने चेंज किया आई को शी में। और यहाँ एम था, ठीक है, I am hurt, यहाँ हमने कर दिया वॉज। ओके, अगेन आपने पेज नंबर 129 पर देखना है ये चीज़ कि किसको किसमें चेंज करना है। ये जब भी Indirect speech में हमने बनाना है तब हम चेंज करेंगे ही करेंगे। Okay, let's start with part A exercise. Tick the sentences that are in indirect speech. आपको इसमें से चूज करना है कि कौन सा डायरेक्ट स्पीच है और कौन सा Indirect speech. तो जो सा Indirect speech है उसको टिक कर देंगे और जो नहीं है उसे क्रॉस करेंगे। Rohan said comma I was late so I missed the bus. अब ये देखो, जहाँ इन्वर्टेड कोमा का यूज किया है वहाँ तो हमारा Indirect speech हो ही नहीं सकता, वो हमारी डायरेक्ट स्पीच होती है। तो फर्स्ट रॉन्ग है, सेकंड भी रॉन्ग है, थर्ड हमारे टिक के हैं और।